स्त्री को दोष मत देना। आपकी जिंदगी में कुछ है जो आपके लिए अब बोझ बन चुका है, तो आप देखो कि आपने उससे रिश्ता किस तल पर, किस आधार पर बनाया है। जिस खिड़की से आपने उसको जिंदगी में प्रवेश दिया है वो खिड़की गलत होती है। जीवन कैसे तय करता है कि वो आपको क्या देगा, बताइए? अरे वो तय ही नहीं करता। जीवन कुछ नहीं तय करता, तय आप करते हैं। दो खिड़कियां आपके घर में, तो आपको तो अपने घर की खिड़की खुद ही खोलनी पड़ेगी। और उसको खोलने के लिए हमने कहा या देवी सर्वभूतेषु शक्ति रूपेण संस्थिता। सिद्धांत के तरीके से बताऊं, एक कहानी सुनना चाहेंगे। कहानियां सबको पसंद आती हैं, हैं तो हम सब बच्चे ही। अंदर की बात यह है कि मुझे भी कहानी ही पसंद आती है। तो इधर भी बच्चा उधर भी बच्चा, अच्छा है, बच्चे सरल होते हैं। तो दूर कहीं कोई जगह है, हम्म, जहाँ के बारे में कहा जाता है कि वहाँ किसी पर कभी कोई मुसीबत नहीं आती। हम्म? कुछ उसको नाम दे देते हैं, उस नाम से आप परिचित हैं, अमरपुर, बता ही दिया आपने। तो दूर कहीं एक जगह है अमरपुर, और कहते हैं कि वहाँ कभी कोई परेशान नहीं होता। लोग वहाँ रहते हैं, लोगों के घर हैं, और जब भी किसी घर में कोई परेशानी आती है, किसी भी तरह की कोई तकलीफ, तो कहीं से एक युवक आता है और कोई चिकित्सा दवाई करने की जगह उस घर के खिड़की दरवाज़ों की कुछ खास मरम्मत करके चला जाता है, और जाने से पहले उस घर में छोड़ जाता है एक छोटी सी किताब। ये सदियों से हो रहा है, जाने सदियों से पहले से हो रहा है, कुछ पता नहीं कि जब भी कोई समस्या आएगी, कोई कष्ट में होगा, तो कहीं से कोई अज्ञात एक युवक आएगा और वहाँ न कोई दवाई देगा, न कोई प्रयोग परीक्षण करेगा, न मरीज से ये पूछेगा कि बताओ तुम्हारी विशिष्ट बीमारी, तुम्हारा खास मर्ज क्या है।
वो आता है और खिड़की दरवाज़ों की मरम्मत कर देता है। क्या मरम्मत करता है ये कुछ पता नहीं, मरम्मत कर देता है और जाने से पहले छोड़ जाता है एक छोटी सी किताब। तो हमें ये बात बड़ी रोचक लगी। हमने कहा ज़रा पता करते हैं कि बात क्या है। तो किसी तरह अमरपुर जा कर के हम उस युवक को खोज लाए। मिल नहीं रहा था आसानी से, पर हमने भी ज़िद पकड़ी और जा कर के उसको धरा। कहा बताओ राज क्या है तुम्हारा? बोलता है राज क्या बताएं और मुझसे क्या पूछ रहे हो, मुझ में तुम में कोई अंतर है क्या? जो मैं जानता हूं वो क्या तुम नहीं जानते? मैंने कहा शायद आप बात ठीक कह रहे हैं, लेकिन आप बिल्कुल मेरे जैसे होते हुए भी कहीं मुझसे आगे हैं। मैं देख पा रहा हूं कि आपकी मेरी शक्ल हूबहू एक जैसी है, पर फिर भी कुछ अंतर है मुझ में और आप में। तो जो कुछ मैं जानता भी हूँ वो मैं आपके मुंह से सुनना चाहता हूँ। वो बोले मेरे मुंह से सुनना चाहते हो तुम, पर जहाँ तुम खड़े हो वहाँ से मैं कहानी शुरू करना चाहता हूँ। मैंने कहा ठीक है। वो बोले बात अब बराबर की हो गई, तुम अपनी कहानी मेरे मुंह से सुनना चाहते हो तो मैं सुनाऊंगा ये कहानी वहां से जहां पर तुम खड़े हो। मैंने कहा ये ठीक है, बात आपकी कहानी हमारी। बोले ठीक, तो सुनो। बोले मैं रहा करता था कहीं पर, तुम्हारे ही जैसा हूं बिल्कुल, क्या अंतर है मुझ में और तुम में। मैं रहता था कहीं पर और जैसा कोई भी जवान आदमी होता है, जवानी की सारी उमंग तरंग गर्मी जोश और सारी मचलती कामनाएं मुझ में भी थीं। मैंने कहा हाँ ये मैं समझ सकता हूं, मेरी स्थिति आप बयान कर रहे हैं। बोले ठीक है, तभी तो मैं कहानी तुम्हारे तल से शुरू कर रहा हूं। उसने कहा। तो बोला मेरे घर में दो खिड़कियां थीं, एक खिड़की का नाम था मृत और दूसरी का नाम था अमृत। और इच्छाएं बहुत थी मेरी, कामनाएं उबाल लेती रहती थी भीतर, और कामनाएं सब मांगती थीं अपनी पूर्ति। पूर्ति करनी है कामना की तो दुनिया से कोई चीज लाकर देनी पड़ती है ना। कामना कहती है दुनिया से ये चीज लाकर दो, वो चीज लाकर दो। तो मैं उन्हीं खिड़कियों से बाहर जगत को देखा करता, लेकिन एक बात थी मेरे देखने में, खिड़कियां दोनों मेरे ही घर की थीं, लेकिन अलग-अलग थीं। एक का नाम था, उसने पूछा बताओ, मैंने कहा मृत, एकदम तत्काल बोल दिया। बोला तुम भी मेरी तरह इसी खिड़की के अभ्यस्त हो, एकदम झट से बता दिया खिड़की का नाम। मैंने कहा जब मैं और आप इतने एक हैं तो जो आपकी कहानी वही मेरी कहानी। बोले तो फिर दूसरी का नाम बताओ। मैं हिचका, मैंने कहा दूसरी का बहुत इस्तेमाल करता नहीं, जोर देना पड़ेगा, याद नहीं आ रहा नाम। बोला अमृत। हाँ हाँ हाँ, अभी आपने बताया तो था, बताने पर भी भूल जाता हूँ। वो बोला यही बात है, मृत कोई याद न दिलाए तो भी याद रहता है, और अमृत का बड़े अभ्यास से स्मरण रखना पड़ता है। तो दो खिड़कियां थीं, मृत और अमृत, और कामनाएं मेरे भीतर बहुत ज्यादा। मैं उन दोनों ही खिड़कियों का इस्तेमाल करना चाहता था अपनी कामनाओं की पूर्ति के लिए। मैं उनके माध्यम से जगत को देखता था कि क्या है बाहर जिससे मेरी इच्छाएं पूरी हो जाएंगी। मैं अमृत से बाहर की ओर देखता तो जगत मुझे बहुत शांत, स्थिर और इसलिए साधारण और फीका प्रतीत होता। मैं कहता जो दिख रहा है वो अच्छा है, शांत बिल्कुल चंद्रिका की तरह, कोमल शीतल चांदनी बरस रही है, पर उसमें कोई उत्तेजना तो नहीं है, सब कुछ ठहरा हुआ सा है, शांति है पर उबाल तो नहीं है। तो मैं जरा असंतुष्ट होकर के तुरंत दूसरी खिड़की की ओर आ जाता, और दूसरी खिड़की से जैसे ही मैं जगत को देखता वहां सब कुछ सतरंगी अतरंगी हो जाता।
वो चांद जो श्वेत शीतल चांदनी बरसा रहा था वो भी इंद्रधनुषी हो जाता। बाहर की शांति बदल जाती उत्तेजक नृत्य और संगीत में। सब कुछ हिलने डुलने लगता जैसे सावन में झूले हों और उन पर युवतियां इधर से उधर झूल रही हों, हिल डुल रही हों और आमंत्रण दे रही हों। मैं बहुत हैरान होता, मैं कहता जगत वही है, एक खिड़की से देखता हूं तो वहां शांति है, चंद्रकांति है, और दूसरी खिड़की से देखता हूं तो सब कुछ उबल और मचल रहा है, लहका और बहका हुआ है। ये मेरे हाथ की बात थी कि मैं किस खिड़की से जगत को देखूं। खिड़कियां दोनों मेरे ही घर में थीं, लेकिन मैं चुनाव यही करता कि मुझे तो मृत नाम की खिड़की से ही जगत को देखना है। और मृत नाम की खिड़की से जगत को देखना वैसा ही था जैसा कोई मसालेदार चटपटा व्यंजन मिल जाए, भले ही वो अपने भीतर अपनी सामग्री में क्या लिए बैठा है इसका कोई ठिकाना ना हो, लेकिन स्वाद में वो बड़ा जायकेदार हो। और अमृत खिड़की से जगत को देखना ऐसा था जैसे शांत कोई उपवन आप देख रहे हो, बाग है फलदार वृक्षों का, बहुत हल्की हल्की हवा बह रही है, और है क्या वहां पर? सेब है, अमरूद है, आम है, स्वाद है उनमें और पौष्टिकता भी भरपूर है, लेकिन वो मसालेदार लज्जत नहीं, वो चटपटा जायका नहीं जो मृत खिड़की से जगत को देखने पर मिलता है। तो वो युवक आगे कहने लगा कि पहले तो मेरे सामने एक द्वंद्व भी रहता था कि जगत को यहां से देखूं कि वहां से देखूं, लेकिन मेरे भीतर की असीम कामनाओं ने जल्दी ही वो द्वंद्व भी समाप्त कर दिया।
मैंने मृत खिड़की पकड़ ली। अमृत से धीरे धीरे मेरा नाता ही टूटता चला गया। वैसे भी अमृत से देखो तो वहां कुछ भी ऐसा नहीं होता था जो हाथ फैला करके कहता हो आओ, या मेरी ओर भाग करके कहता हो कि अरे खिड़की खोलो, द्वार खोलो, मैं आता हूं। वहां तो जो था बस था। अमृत का ये हाल। लेकिन मृत से देखो तो वहां सब कुछ मुझसे बात करने को आतुर था, मुझसे मिलने को आतुर था। जो कुछ भी मृत खिड़की से मुझे दिखाई पड़ता था जगत में, मैंने उसके लिए फिर स्वयं को खोल दिया, खिड़की खुल गई। और बाहर की आकर्षक वस्तुएं एक एक करके भीतर आने लगी। बड़ा अच्छा लगा, बड़ी प्रसन्नता का अनुभव होता था। ऐसा लगता था कि कामना की जलन को शीतलता मिल गई। ऐसा लगता था बिल्कुल सही निर्णय करा है इस मृत खिड़की को खोल करके। तत्काल शांति मिलती थी। मैं जल रहा हूं, कुछ आया बाहर से और शांत कर गया। शांति की प्रक्रिया लेकिन बड़ी कुछ विचित्र सी थी। शुरू में मैंने उस प्रक्रिया पर ध्यान नहीं दिया क्योंकि मेरे लिए इतना ही पर्याप्त था कि कामनाओं की पूर्ति हो रही है ना, हो रही है, हाँ हो रही है, तो अब आगा पीछा क्या सोचना कि चल क्या रहा है, क्या खोज करनी। फिर धीरे धीरे मेरा ध्यान जाने लगा। मैंने देखा मेरा वजन बढ़ रहा है। मैंने देखा मृत खिड़की से जो कुछ भी भीतर आता है वो मेरी देह से जुड़ जाता है, मेरा वजन बढ़ाने लगता है। पर मैं हट्टा कट्टा नौजवान था, मजबूत, सुगठित, तो वजन कुछ बढ़ने भी लग गया तो कोई दिक्कत नहीं, बल्कि बढ़ा हुआ वजन कपड़ों के पीछे से ऐसा लगता था जैसे भरा हुआ शरीर हो, किसी पहलवान जैसा। मैंने कहा ये तो और अच्छी बात है। पहले मैंने बाहर से छोटी चीजों को ही भीतर आने दिया, धीरे धीरे अभ्यास ने लत का रूप ले लिया। चीजें आती गई, मुझसे जुड़ती गई, चीजें आती गई, मुझसे जुड़ती गई। 25-28 की बरस की उम्र में ही मैं ऐसा लगने लग गया मानो 45-50 का हूं। और देह का आकार जितना बढ़ता गया, देह की मांग भी उतनी ही बढ़ती गई।
जितना वजन होगा भूख उतनी ज्यादा होगी, प्यास भी उतनी ज्यादा होगी, और भीतर मन का वजन जितना ज्यादा होगा उसकी कामनाएं उतनी ज्यादा होंगी। मेरा वजन बढ़ता गया हर तरीके से, तन मन स्थूल सूक्ष्म, मैं भारी होता गया। और मैं जितना भारी होता जाता था उतना मैं बाहर से मृत खिड़की से चीजों को न सिर्फ अनुमति देता था आने की, बल्कि सक्रिय आमंत्रण भेजा करता था, आओ आओ। और जो कुछ बाहर होता था, जब मृत खिड़की से बुलावा जाए तो वो भी भीतर आ ही जाता था। इस पूरे प्रकरण के दौरान मैं भूलने ही लग गया कि अमृत खिड़की भी होती है और उससे यही जगत बड़ा अलग दिखाई देता है। वही वस्तु मृत खिड़की से देखो तो एक रूप दिखता है, और उसी वस्तु को अमृत से देखो तो बिल्कुल वो अलग हो जाती है। ये बात मैं बिल्कुल भूल गया। और इधर मेरी कामनाएं बढ़ती जा रही थी, बढ़ती जा रही थी। कामना अब देह की आग का रूप ले चुकी थी। जो कुछ भी मैंने अभी तक बाहर से भीतर मंगाया था और खुद के साथ जोड़ा था, वो तात्कालिक और आरंभिक शांति तो देता था, लेकिन पाता था कि कुछ ही समय बाद वो मुझे पहले से ज्यादा तपता और जलता हुआ छोड़ गया। मैं जितना खाता था, पेट भरने की जगह भूख बढ़ती जाती थी। और अब मेरी हालत यह थी कि मैं ऊपर से लेकर नीचे तक जैसे अंगार बन चुका था। एक दिन मैं मृत खिड़की से बाहर देख ही रहा था, मुझे एक लड़की दिखाई दी। कामना का शोला एकदम ज्वाला बन बैठा, जैसे आप किसी अंगारे पर ईंधन डाल दें। उसको देखते ही तुरंत मुझे एहसास हुआ कि मेरी सारी तड़प, सारी प्यास का अब अंत होने ही वाला है। मैं जितना भटक रहा हूं, मैं जितना तड़प रहा हूं, वो सब कुछ शांत हो जाएगा, मेरी सब तकलीफों का अंत हो जाएगा। ये जो सामने दिख रही है, अगर ये आ जाए जिंदगी में तो उसके बाद कुछ मांगने जैसा नहीं बचेगा।
मुझे अपनी किस्मत पर भरोसा नहीं आ रहा था, इतनी ज्यादा सुंदर युवती मेरे घर के आसपास क्या कर रही है, और मैं हूं बहुत साधारण, और साधारण होने के साथ अब मैं कुरूप भी हो गया हूं, वजन भी बढ़ा लिया है, न जाने भीतर बाहर दोनों से मैं कितना बीमार हो गया हूं। ये लड़की मुझे क्यों स्वीकार करेगी? पर बुद्धि और तर्क तो जाने मैं कब के पीछे छोड़ चुका था। जब कामना और वासना पकड़ते हैं तो बुद्धि और तर्क इन दोनों पर सबसे पहले आदमी राख डाल देता है। मैंने कहा किस्मत आजमाते हैं, कोशिश करते हैं। मैंने खिड़की खोली, मैंने आवाज दी। वो लड़की इतराई, पहले उसने मेरी उपेक्षा करी, इधर उधर देखा और चली गई। मैंने कहा यही होना था, ये मेरे पास क्यों आएगी। अगले दिन वो फिर आती है, मैंने फिर आवाज दी। इस बार वो कुछ देर ठहरी, उसने मेरी ओर देखा, उड़ती हुई सी निगाह डाली, लेकिन फिर चली गई। ये सिलसिला कुछ हफ्तों तक चला, लेकिन मुझे भरोसा आने लगा था कि ये जो सामने वस्तु है मेरी इच्छित नारी देह में, ये मेरी पहुंच से बहुत दूर नहीं। मैं प्रयास करता गया और एक दिन मैं पाता हूं कि वो मेरी खिड़की की ओर बढ़ी आ रही है। मेरे आनंद का कोई ठिकाना ना रहा। प्रसन्नता के अतिरेक में बावला हो गया, मैं नाचने लग गया। मैंने कहा ये मिलेगी। प्रणय का और मिलन का क्षण अब आ ही गया। वो आई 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 और भीतर आकर के उसने मुझे अपने आलिंगन में बांध लिया, एकदम गले लग गई। वो पल था जब मैं ऐसा मदहोश हुआ कि होश ही खो बैठा। जिसके लिए मैं प्राण देने को तैयार था वो स्वयं ही मेरे घर के भीतर आ गई है और मुझे अपने आलिंगन में बांध लिया है। ये बात तो मेरे सपनों से भी आगे की थी। मैं होश खो बैठा, मैं जमीन पर गिर गया।
न जाने कुछ घंटों या कितनी देर बाद मुझे होश आता है तो मैं पाता हूं कि वो लड़की बाकायदा अभी भी मेरे घर में मौजूद है, वो कहीं गई नहीं है। ये कितनी प्रसन्नता की बात है। इतना ही नहीं, उसने अपना आलिंगन भी अभी तक खोला नहीं है। उसका आलिंगन अब पाश बन चुका था। पाश माने बंधन। मैं मुस्कुराता रहा। मैंने कहा ये मुझसे बहुत प्यार करती है, इसीलिए तो ये मुझे बांध रही है। फिर कुछ देर बाद मैं उससे कहता हूं, प्रिय सामने आओ, बैठो, बात करते हैं, मैं तुम्हारा खूबसूरत चेहरा देखना चाहता हूं। उसने जैसे मेरी बात सुनी ही नहीं, वो हटी ही नहीं। मैंने फिर दोहराया और मुस्कुराया, कितना प्यार करती है मुझसे, मुझे छोड़ना ही नहीं चाहती। कुछ समय बीता, काफी समय बीता। इस बार मैंने थोड़ा जोर देकर कहा, अब हटो भी, छोड़ो भी, सामने तो आओ। उसकी ओर से कोई जवाब नहीं आया। बस मैं उसकी देह की गर्मी को महसूस कर पा रहा था। मुझे कुछ खटका सा हुआ। मैंने हाथ लगाकर थोड़े बल के साथ अब उसे हटाने की कोशिश की। मैंने पाया उसे हटाया अब जा ही नहीं सकता। मेरी धड़कन जैसे रुक गई। मैंने पाया वो मेरी देह से जुड़ चुकी है उन सब चीजों की तरह जो आज तक मेरी देह से जुड़ती चली गई। मृत खिड़की से जब से मेरी आसक्ति लगी थी, उसके बाद से आज पहला पल था जब मुझे एक झटका सा लगा, सदमे जैसा। ये तो मैं जानता था कि वहां से आज तक जितनी भी चीजें आई हैं वो मेरे शरीर से जुड़ती चली गई हैं, मेरा वजन बढ़ाती गई हैं, पर मैंने कभी देखा नहीं था कि उस जुड़ाव की प्रकृति क्या है, कैसे जुड़ती थी। मैंने गौर से देखना शुरू किया। मेरी हालत बड़ी खराब थी। एक स्त्री की देह मेरी देह से चिपकी हुई थी। इस नाते मैंने अपनी देह को पहली बार गौर से देखा और मैंने पाया कि वो जितनी चीजें आकर के बाहर से मुझ पर चिपकी हैं वो वैसे ही चिपकी हैं जैसे शरीर से कोई फोड़ा चिपक जाता है।
उन्होंने मेरी देह से वैसे ही नाता बना लिया है जैसे कोई घाव आपकी देह से नाता बनाता है। जो जो मैं बाहर से भीतर आमंत्रित और स्वीकार करता चला गया हूं, वो आकर के मेरी देह पर ऊपर जमता चला गया है, एक बीमारी की तरह, एक घाव की तरह। और जब मैंने देखा ध्यान से बड़े समय के बाद आज, तो मुझे दिखाई दिया कि उनमें से कई घाव ऐसे हैं जिनमें से खून रिस रहा है, जिनमें से मवाद बह रहा है। मैं घबरा गया, मुझे सहसा कुछ कौंधा। मैंने कहा अगर वो छोटी मोटी चीजें जो मैं बाहर से भीतर स्वीकार करता चला गया, अगर वो मेरे शरीर पर आकर इतना बड़ा घाव बन गई हैं, जगह जगह पर जैसे फोड़े हो गए हों, जैसे मैं काट दिया गया हूं, तो फिर ये इतनी बड़ी नारी देह अगर मेरे शरीर से चिपकी ही रह गई तो ये कितना बड़ा घाव बनने वाला है। मैंने अपने जवान शरीर का पूरा जोर लगा दिया उसकी देह को अपनी देह से अलग करने में, पर हम एक हो चुके थे। और मुझे तभी याद आया कि यही तो मैं मृत खिड़की से बाहर देखता हुआ उसको बार-बार बोलता रहा था, आओ हम एक हो जाएं, आओ हम एक हो जाएं। उस स्त्री ने बिल्कुल वही करा था जो मैंने उससे कहा था बार-बार। मैंने कहा था आओ एक हो जाएं, वो आई और एक हो गई, वो आकर के मेरी देह से चिपक गई, अब अलग नहीं हो रही वो। दर्द बुरे तरीके से शरीर में उठने लगा। मैंने उसकी देह को खींच करके, नोच करके स्वयं से अलग करना चाहा, पर अब वो अलग नहीं हो सकती थी, वो मैं बन चुकी थी। मैंने उठने चलने फिरने की कोशिश की, मैंने पाया मेरा वजन बहुत बढ़ गया है, मेरे चलना फिरना दूभर हो गया है और दर्द बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। दर्द ऐसा जैसे कोई मुझे कांटे दे रहा हो। और भूख और प्यास और ज्यादा बढ़ रहे हैं, क्योंकि अब इतना बड़ा हो गया है मेरा आकार कि वो अपनी तृप्ति के लिए और न जाने क्या-क्या मांग रहा है। मैं घबराहट से आगे पागल होने लग गया।
दिन अब ऐसे बीत रहे थे जैसे महीने बीत रहे हों। समय की सुध खोने लग गया मैं। मुझे दिखने लग गया कि कुछ बहुत भयानक और बड़ा गलत हो गया है मेरे साथ, मैं विक्षिप्त हो गया हूं। बाहर दर्द और भीतर दुख, ये मेरी हस्ती बन गए। मैं क्या करूं, मैं क्या करूं, मुझे कुछ समझ में ना आए। बस एक ही उपाय सूझे, जाओ उसी खिड़की के पास और और कोई चीज बुलाओ जो किसी तरीके से राहत दे जाए। और दो चार बार मैंने और चीजें और बुलाई भी, पर अब इतना मुझे दिखाई देने लगा था कि जो कुछ भी बुलाऊंगा वो राहत नहीं देगा, वो और ज्यादा मुझसे चिपक जाएगा और ज्यादा वो मेरा एक नासूर बन जाएगा। मैंने इतना तय कर लिया कि अब इस खिड़की से कुछ नहीं बुलाऊंगा, पर करूं तो करूं क्या। मैंने कहा मेरे लिए चलना मुश्किल हो गया था, सुन रहे हो तुम? मैंने जवाब दिया हां सुन रहा हूं, बताइए। और ये जो कहानी है सुन आपके मुंह से रहा हूं, पर बहुत सुनी सुनी लग रही है। वो बोले सुनी सुनी नहीं लग रही है, ये आप बीती है। तथ्य को तथ्य की तरह रखा करो, उसका आकार मत घटाया करो। मैंने कहा जब आप सब जानते ही हो तो कहानी बीच में क्यों रोक रहे हो, आगे बढ़ाओ। बोले हाँ। बोले एक दिन मैं खड़ा हुआ, मैं अपने बिस्तर तक जाना चाहता था और बिस्तर तक जाने की जगह मैं दो कदम चल के लड़खड़ा के गिर पड़ा। मैंने पाया मेरे टांगों में इतनी ताकत नहीं बची है कि मैं खड़ा होकर बिस्तर पे भी चढ़ पाऊं। मेरे दिमाग में एक शब्द कौंधा बिजली की तरह, डॉक्टर, डॉक्टर। मैंने कहा कोई तो होगा जो मेरी चिकित्सा करेगा। मैं जानता ही नहीं था किसी को चिकित्सा के लिए, मैं खुद ही अपना चिकित्सक बना रहा था आज तक। मुझे याद आया तभी कि मेरे कमरे में, मेरे घर में एक बहुत पुराना ट्रंक पड़ा हुआ है। मैं उस ट्रंक की ओर गया, मुझे लगा इसमें क्या पता किसी डॉक्टर का कोई नंबर वगैरह मिल जाए, पता मिल जाए, ठिकाना मिल जाए, कहीं से कुछ करूं। जब इस खिड़की से बाहर देखता हूं दुनिया की हर चीज दिखाई दे जाती है, तो क्या पता डॉक्टर को पुकारूं तो वो भी मिल ही जाए। तो मैं खोजने लग गया, डॉक्टर, चिकित्सक, वैद्य, कुछ पता चले। कुछ नहीं पता चला। एक किताब दिखी छोटी सी, मैंने वो किताब उठाई। मुझे दिखना भी बड़ा अब मुश्किल हो रहा था। शरीर की जब पूरी व्यवस्था खराब हो रही थी तो आंखें भी खराब हो रही थी साथ में। मैंने उस किताब को खोला, उसमें महीन शब्दों में कुछ लिखा हुआ था। मुझे लगा किसी किस्म की है, कोई डायरेक्टरी है, पते ठिकाने होंगे इसमें, महीन शब्दों में उन्हीं में लिखा रहता है। मैंने पढ़ने की कोशिश की और मैं पढ़ता जा रहा था, बुदबुदाता जा रहा था। मैंने पढ़ा, कुछ लिखा हुआ था उसमें, मुझे लगा ये किसी चिकित्सक का पता है। उसमें लिखा हुआ था, क्या लिखा है ये ये डॉक्टर का नाम है या क्या नाम है, या या पढ़ा नहीं जा रहा आगे, बड़ी मुश्किल से जोर लगाकर पढ़ रहा हूं। या या देवी, अच्छा देवी, देवी नाम, अच्छा अच्छा लेडी डॉक्टर है, महिला चिकित्सक है, इनको या देवी सर्वभूतेषु, बड़ा जटिल सा नाम है। मेरी जो मृत खिड़की है उससे तो बाहर देखो तो दुनिया बड़ी सरल है, ये कैसा जटिल नाम है, वो भी लग रहा है संस्कृत का है। एक झूठी सरलता की आदत पड़ गई थी, पढ़ा ही ना जाए क्या लिखा है, आंखें खराब, ऊपर से संस्कृत। या देवी सर्वभूतेषु बुद्धि रूपेण संस्थिता, बुद्धि रूपेण संस्थिता, बुद्धि रूपेण संस्थिता। शब्द कान में पड़े, कुछ अलग सा अनुभव हुआ, ऐसा अनुभव जो कई सालों से होना बंद हो चुका था। या देवी सर्वभूतेषु शांति रूपेण संस्थिता, शांति रूपेण संस्थिता। हम्म ऐसा जैसे जलन में कुछ कमी आई हो, शांति रूपेण संस्थिता। या देवी सर्वभूतेषु, ये कौन सा शब्द है? शांति जैसा ही लग रहा है। शांति, शांति रूपेण संस्थिता, क्षमा, पुरानी बातों की आग का शमन। मैं अब चिकित्सक को भूलने लगा था, बिस्तर पर चढ़ने का ख्याल भी पीछे हो गया था कहीं। ये जो छोटी सी किताब थी, मुझे लग रहा था इसको आगे पढ़ूंगा। या देवी सर्वभूतेषु कांति रूपेण संस्थिता, श्रद्धा रूपेण संस्थिता, जाति रूपेण संस्थिता। एक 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 शब्द के साथ कुछ होता जा रहा था। नमस्तस्यै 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 नमो नमः, नमस्तस्यै नमस्तस्यै। नमन, ये क्या चीज होती है नमन? मुझे याद आया, कभी मैं जानता था नमित होने का अर्थ, मैं भूल चुका था। नमस्तस्यै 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 नमो नमः।
मैं अपने पागलपन में इन्हीं शब्दों को, इन्हीं पंक्तियों को, इन्हीं श्लोकों को मंत्र की तरह दोहराने लगा। मैं बेहोश हो चुका था और मैं दोहरा नहीं रहा था, मैं बड़बड़ा रहा था, जैसे एक बेहोश आदमी अक्सर किया करता है। मैं बड़बड़ाता जा रहा था, या देवी सर्वभूतेषु बुद्धि रूपेण संस्थिता, शांति रूपेण संस्थिता, कांति रूपेण संस्थिता, श्रद्धा रूपेण संस्थिता, मातृ रूपेण संस्थिता। मैं बोलता जा रहा था नमस्तस्यै नमस्तस्यै नमस्तस्यै। मैं बेहोश हो गया, मुझे पता नहीं था। मुझे बहुत बाद में जाकर पता चला कि मैं बेहोशी में भी वो मंत्र दोहराता गया, दोहराता गया, दोहराता गया। जब मेरी आंख खुली तो दुनिया कुछ बदली हुई सी थी। मैंने पाया मेरे हाथ पांव, मेरी हस्ती कुछ सिकुड़ गए हैं, कुछ इनका भार कम हो गया है। किताब अभी भी मेरे हाथ में थी। मैंने उसकी ओर देखा, मैंने पाया कि उसके अक्षर मुझे ज़्यादा स्पष्ट दिखाई दे रहे हैं। मेरी आंखें बेहतर हो गई, मेरी आंखें बेहतर हो गई। उन्हीं आंखों को उठा करके मैंने सामने देखा तो बिस्तर पर वो युवती बैठी हुई थी। उसने मुझे छोड़ दिया, वो अलग बैठ गई जाकर के। वो बिस्तर पर बैठी थी, मुझे देखकर मुस्कुरा रही थी। मैंने कहा तुम कौन हो? उसने कहा जानते नहीं हो, तुमने ही तो बुलाया था। मैंने कहा बुलाया था पर आपका चेहरा मैंने कभी देखा ही नहीं। आप तो आकर के मेरे शरीर से घाव की तरह लिपट गई, आपका चेहरा ही नहीं देख पाया मैं कभी। आज आपका पहली बार मैं चेहरा देख रहा हूं। और जैसे ही मैंने कहा घाव, मेरा ध्यान गया कि मेरे घाव सूखने लग गए थे। मैंने पाया कि बात करते हुए मेरी आवाज में भी कुछ ताकत आने लग गई थी, मेरी बुद्धि सजग हो गई थी, मैं चीजों को देख समझ पा रहा था। वो बोलती हैं कि तुमने जैसे मुझे बुलाया मैं वैसे आ गई।
मैंने तो वही करा जो तुम चाहते थे। दोनों खिड़कियां थी तुम्हारे पास, तुमने जिस खिड़की से मुझे आमंत्रण भेजा मैं उसी अनुसार रूप लेकर आ गई तुम्हारे पास। मैंने कहा पर आप जो भी बन के आई हैं वही तो आपकी सच्चाई है ना, आप तो ऐसी ही हैं। वो बोली नहीं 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 नहीं, अभी पूरी तरह होश में नहीं आ रहे हो तुम, लगता है। मैं कैसी भी नहीं हूं, जैसा तुम मुझे देखो, जैसा तुम मुझे बना दो, जिस खिड़की से तुम मुझे जीवन में प्रवेश दो, मैं वैसी ही हूं। मैंने कहा इसका मतलब आवश्यक नहीं है कि अभी आपका जो शांत शीतल जीवनदायिनी रूप में देख रहा हूं वही आपकी सच्चाई है। वो बोली ना, मैं कुछ और भी हो सकती हूं। अगर तुम सोच रहे हो कि अभी मैं जैसी दिख रही हूं मैं वैसी ही हूं, तो बिल्कुल भी जरूरी नहीं है। मैंने कहा जरूरी क्यों नहीं है? वो बोली वो किताब अभी तुमने पूरी पढ़ी नहीं इसलिए समझ नहीं पा रहे हो कि जरूरी क्यों नहीं है। मेरी नजर दूसरे शब्दों पर गई, वहां लिखा हुआ था शांति रूपेण संस्थिता, क्षांति रूपेण संस्थिता, कांति रूपेण संस्थिता, फिर भ्रांति रूपेण संस्थिता। भ्रांति रूपेण संस्थिता। आप भ्रांति माने भ्रम, माने धोखे का भी कारण है। वो मुस्कुराई, बोली मैं कुछ नहीं हूं, मैं वही हूं जैसा तुम मुझे चाहते हो। तुम मुझ में शांति देखना चाहते हो शांति पाओगे, तुम मुझ में भ्रांति देखना चाहते हो भ्रांति पाओगे। मैं सदमे में था, मैं आगे पढ़ने लग गया। तृषा रूपेण संस्थिता, अरे तृष्णा, क्षुधा रूपेण संस्थिता, भूख, ये सब भी हो आप। बोली तुम चाहो तो, जो तुम चाहोगे वही होगा। मैं शांति भी हूं, मैं भ्रांति भी हूं। मैंने आगे पढ़ा, तृप्ति रूपेण संस्थिता, तुष्टि रूपेण संस्थिता। मैं क्षुधा भी हूं, मैं तृप्ति भी हूं और तुष्टि भी हूं। मैं भूख भी हूं और मैं भूख का मिट जाना भी हूं। ये तो तुम पर निर्भर करता है कि तुमने मुझे कहां से देखा और कैसे बुलाया। मैंने कहा मैं आपको दूसरी खिड़की से आवाज देता तो? बोली ये मेरे बताने की बात नहीं है, देकर देखा तो होता।
मैंने कहा जितने दिनों तक मेरी दुर्दशा रही आपके कारण और ये दूसरी सब चीजें जो मैंने जिंदगी में बुला ली थी उनके कारण, उतने दिनों तक मैं तो आपको ही दोष देता रहा कि आप ही इतनी बुरी हैं। बोली अगर तुम ये जान ही जाते कि किसका दोष है तो इतने दिनों तक दुख भोगते क्यों? जो दुख भोग रहा हो उसकी बड़ी से बड़ी निशानी होती है कि वो अपने दुख का कारण हमेशा किसी दूसरे को ठहराता है। अगर वो जान ही जाए, दुख भोगता हुआ व्यक्ति, किसी भी ताप में जलता हुआ व्यक्ति अगर ये जान ही जाए कि उसके दुख का कारण सिर्फ मात्र वो स्वयं है, तो उसका दुख इतना चलेगा किस लिए? वो बोला, मैंने कहा इसका मतलब जो भी कुछ हो रहा था मैं ही उसका कारण था। बोले हाँ, जो तुमने चाहा वही हो रहा था, तुम्हारे अलावा पूरे ब्रह्मांड में कोई कारक तत्व है ही नहीं। जो होता है तुमसे होता है, जो होता है तुमको होता है, तुम ही से शुरू होता है, तुम ही को होता है और तुम ही पर जाकर समाप्त हो जाता है। उद्गम भी तुम ही हो, अंत भी तुम ही हो। किसी दूसरे को क्यों बीच में लाते हो? किसी दूसरे का तो यहां कोई काम ही नहीं। मैं भी तो वही करती हूं जो तुम चाहते हो, अन्यथा तुम्हारे घर में दो खिड़कियों का विकल्प क्यों होता? अगर तुम विवश ही होते दुख झेलने को तो वो दूसरी खिड़की क्यों है? मैंने उस दूसरी खिड़की की ओर देखा, मैंने अमृत की ओर देखा, मैंने देखा उस पर जाले लग चुके थे। मैंने देखा वो इतने सालों से खुली नहीं थी कि वो जाम हो चुकी थी। मैंने देखा कि उसकी कुंडी सिटकिनी में जंग लग चुका था, उसको तो अब खोलना भी मुश्किल पड़ेगा। मैंने देवी की ओर देखा, मैंने किताब की ओर देखा और मेरे सामने आया या देवी सर्वभूतेषु शक्ति रूपेण संस्थिता। शक्ति, शक्ति। मैंने अपने बाजुओं में वो ताकत अनुभव करी जो न जाने कब से मैं खो उठा था। मैं उठा, मैंने जा करके उस बंद खिड़की पर पूरी शक्ति से प्रहार करना शुरू करा। मेरे मुट्ठियों से खून बहने लग गया। मुझे शायद अपनी हड्डियों के चरमराने की आवाज सुनाई दी, पर मैं मारता गया, मारता गया, मैं मुट्ठियों से प्रहार करता गया जब तक वो खिड़की टूट ही नहीं गई। वो खिड़की टूटती है, मैं वापस मुड़ता हूं। मैं हर्षोन्माद में देवी को बताना चाहता हूं कि मैंने खिड़की अपने लिए खोल ली है। मैं वापस मुड़ता हूं, मैं देखता हूं वहां है ही नहीं। मैं कहता हूं फिर दोबारा धोखा हो गया क्या? दोबारा कहां चली गई, कहां चली गई?
मैं इतने में खिड़की से बाहर झांकता हूं, बाहर है क्या, बाहर निकल गई। मैं देखता हूं वहां जो कुछ भी है उस पर उन्हीं देवी की शक्ल है। जो कुछ भी है, फर्क नहीं पड़ता कि मैं किस विषय, किस चीज, किस वस्तु को देख रहा हूं, हर वस्तु पर जैसे उन्हीं की शक्ल उभरी हुई है और वो मुस्कुरा रही हैं, वो मुस्कुरा रही हैं। मैं समझ गया, मैंने कहा इनको अपने घर में कैद करके नहीं रखा जा सकता, इनको पाने का तो एक ही तरीका है कि सही खिड़की से दुनिया की ओर देखो और दुनिया में फिर जो कुछ भी होगा वो देवी का ही स्वरूप होगा, कुछ और नहीं हो सकता। एक ओर तो मुझे बड़ा हल्कापन अनुभव हो रहा था और दूसरी ओर गहरी थकान भी। मैं गिरकर लेट गया। मैं उठा न जाने कितने घंटों बाद, सब कुछ बदल चुका था। मैंने सोचा ये जो मृत खिड़की है मैं इसको बंद कर देता हूं। मैं बंद करने को जा ही रहा था, मैंने कहा ना, जब अस्तित्व ने मेरे घर में ये दो खिड़कियां दी हैं तो इसको बंद तो नहीं करूंगा, ये खुली रहनी चाहिए, एक स्मारिका की तरह, एक यादगार की तरह जो मुझे बताए कि अगर मैंने इसका इस्तेमाल किया तो अंजाम क्या होता है। ये खुली रहे, विकल्प तो कभी बंद होते नहीं। चेतना का तो काम ही यही है कि उसके सामने हमेशा विकल्प होता है, वो चुनती है। मैंने कहा ये रही है, अब मेरा काम ये है कि मैं इसे चुनूंगा नहीं, ये मौजूद रहे, पर चुनूंगा मैं देवी को। और उसके लिए तो खिड़की उधर है, अमृत खिड़की। उसके बाद से उस दूर देश में ये कहानी चल पड़ी है कि जब आपको कोई तकलीफ हो, जब जिंदगी ही पूरी बीमार हो जाए, तो एक खास चिकित्सक आता है।
हम्म, उसके पास डॉक्टर वाला आला नहीं होता, दवाइयों का झोला नहीं होता, उसके पास बढ़ई के औजार होते हैं। वो आता है और आपके घर की एक बहुत पुरानी, उपेक्षित, भूली हुई खिड़की को बस खोल देता है। आपको हैरानी होती है, आप कहते हैं इतनी बड़ी मेरी जिंदगी में समस्याएं हैं और तुम आकर के खिड़की खोल रहे हो। वो कहता है सब समस्याओं के साथ तुमने इतना धीरज रख लिया, कुछ धीरज मेरे साथ भी रख लो। वो आता है, उसका काम है खिड़कियां खोलना, और जाते हुए आपके हाथ में एक छोटी सी किताब दे जाता है। वो शायद उसी किताब की प्रतिलिपि है, उसी किताब की, उसी किताब की। समझ में आ रही है बात? ये क्या है अमरपुर? मृत खिड़की से इसी जगत को देखोगे तो ये पूरा जगत ही अमरपुर है। अमृत से इसी जगत को देखा, अमृत से, तो ये पूरा जगत ही अमरपुर है। और मृत खिड़की से इस जगत को देखा तो ये जगत क्या है फिर? मृत्युलोक। मृत माने जड़, जड़ माने जिसमें चेतना जैसी कोई बात नहीं, इसमें समझ जैसी कोई बात नहीं। मृत खिड़की से जगत को देखना माने वैसे ही देखना जैसे एक जड़ पदार्थ दूसरे जड़ पदार्थ को देखता है, जैसे एक पशु जगत को देखता है। कैसे? बस प्रतिक्रिया करने के लिए। रसायन एक दूसरे से प्रतिक्रिया करते हैं ना, और चुंबक भी लोहे के साथ कुछ क्रिया करती है, और पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण चांद को खींचता है। ये सब जड़ हैं, फिर भी ये कुछ क्रियाएं करते हैं, कुछ गतियां करते हैं। सागर देखो कितना लहराता है, सागर के पास कोई चेतना नहीं, पर सागर की गति किसी क्षण रुकती नहीं। और सागर और सौर मंडल अगर हमें बड़ी बात लग रहा हो तो घुस जाओ पदार्थ के भीतर और वहां पाओगे कि भौतिक सत्ता की जो सबसे छोटी इकाई है वो भी निरंतर गति करती ही रहती है। चाहे इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन इत्यादि का नाम दे दो, चाहे स्ट्रिंग, क्वार्क वगैरह बोल लो, गति लगातार होती रहती है।
समझ में आ रही बात? तो मृत खिड़की से जगत को देखने का अर्थ ही है ऐसे देखना जैसे पदार्थ पदार्थ को देखता है। यह होता है जब आप मटेरियल हो जाने का निर्णय, फैसला करते हो, तब आपको पुरुष या स्त्री ही नहीं, हर चीज सिर्फ दिखाई देती है क्रिया करने के लिए। उस क्रिया में कोई होश, कोई समझदारी, कोई चेतना नहीं होती, बस क्रिया होती है बहुत सारी। बहुत कुछ होता है पर बेहोशी में होता है। ये सब की हम लोगों की आम जिंदगी है। पूरी दुनिया को हम देखते हैं दुनिया से बस क्रिया, रिएक्शन करने के लिए, क्रिया प्रतिक्रिया, यही चलता रहता है। वो क्यों हो रहा है हमें कुछ नहीं पता। जैसे इस युवक को नहीं पता था कि इसकी कामनाएं कहां से आ रही हैं, इसको ये भी नहीं पता था कि बाहर जो विषय हैं, जो चीजें दिखाई दे रही हैं, वो इसकी कामनाओं को पूरा करेंगे भी कि नहीं करेंगे, कुछ इसे पता नहीं था। बस एक रासायनिक उद्वेग, एक केमिकल एक्साइटेशन, और जब वो केमिकल एक्साइटेशन आपकी जिंदगी बन जाता है, जब आपको पता ही नहीं होता आपका गुस्सा कहां से आ रहा है, आपकी वासना कहां से आ रही है, आपको दुख कहां से आ रहा है, आपको ईर्ष्या कहां से आ रही है, आपको क्रोध कहां से आ रहा है, आपको पता ही नहीं होता, तो उसका परिणाम होता है मन का वजनी हो जाना, बोझ बोझ बोझ, सिर्फ बोझ। चीजें आती जाती हैं, आप पर जमती जाती हैं, जमती जाती हैं, जमती जाती हैं, और किस तरह जमती जाती हैं? श्रृंगार और आभूषण की तरह नहीं जम रही हैं, सौंदर्य की तरह नहीं, रोग की तरह, घाव की तरह। कुछ आया है और मुझसे चिपक गया है, कैसे? जैसे घाव होता है, कोई फोड़ा होता है, ट्यूमर होता है, कैंसर होता है, उसमें आपके शरीर से कुछ घट नहीं जाता, उसमें शरीर में कुछ बढ़ जाता है। जो कुछ है उसमें कुछ और जुड़ जाता है। कैंसर यही तो है। बेहोश क्रियाएं करने लग जाती हैं शरीर की कोशिकाएं। कैंसर में ऐसा नहीं होता कि शरीर ने काम करना बंद कर दिया है, कैंसर में ऐसा होता है कि शरीर ने काम करना कई गुना बढ़ा दिया है, बेहोश गतिविधि कर रहा है, कोशिकाएं फैलती जा रही हैं, फैलती जा रही हैं, उन्हें पता ही नहीं है वो इतना क्यों मल्टीप्लाई कर रही हैं, पर वो करती जा रही हैं, करती जा रही हैं। इतनी बड़ी यहां गांठ बन गई, कुछ घट नहीं गया, कुछ अतिरिक्त आ गया है। यह होता है जब आप जगत से बेहोशी का रिश्ता बनाते हो, जीवन में बहुत कुछ अतिरिक्त आ जाता है, एक्स्ट्रा, अननीडेड।
नीडलेसली, बिना किसी जरूरत के आप जिंदगी में चीजें जोड़ते चले जाते हो और वो सब चीजें जो आपने जोड़ ली हैं वो तन और मन को बर्बाद करके रख देती हैं। ये होता है जब आप अपनी हस्ती की जड़ खिड़की से, मृत खिड़की से दुनिया से रिश्ता बनाते हो। दुनिया में कोई बुराई नहीं है, आप किस खिड़की से दुनिया को देख रहे हो यह तय करता है कि आपकी किस्मत अब किस करवट बैठेगी। दुनिया को दोष मत दीजिएगा। थोड़ी देर पहले भी हमने कहा, बेहोश आदमी की निशानी यही है कि वो अपनी दुर्दशा के लिए सदा किसी दूसरे को जिम्मेदार बताता है। वही है स्त्री, जड़ और मृत खिड़की से उसको देखोगे तो बस वो कामिनी है, मोहिनी है, आपकी वासना की पूर्ति का साधन है। और अमृत खिड़की से, चैतन्य खिड़की से उसको देखोगे तो वो देवी है, शांतिदायिनी है, मुक्तिदायिनी है। और वहां स्त्री से आशय किसी लिंग से नहीं है, नारी की बात नहीं कर रहे हैं, प्रकृति मात्र, जीवन मात्र, सब कुछ ही, स्त्री भी पुरुष भी, प्रकृति, पर्यावरण, पशु पक्षी, जगत की जितनी चीजें हैं, सब कुछ जिस खिड़की से देखते हो उससे निर्धारित होता है कि उनका आपसे रिश्ता क्या बैठेगा, उनका आप पर प्रभाव क्या होगा। मृत खिड़की से देखोगे तो जो भी दिखेगा जहर है वो, तभी तो उस खिड़की का नाम है मृत। और अमृत खिड़की से देखोगे तो वही चीज जो जहर थी वो जीवनदायिनी हो जाएगी, अमृत हो जाएगी। एक ही वस्तु है, एक खिड़की से वो जहर है, दूसरी खिड़की से अमृत है। कभी मत कहिएगा कि कोई व्यक्ति, कोई घटना, कोई परिस्थिति, कोई जगह ये आपके लिए बुरे हुए। नहीं नहीं नहीं, आपको रिश्ता बनाना नहीं आया। आप जानते नहीं थे कि उस घटना में व्यवहार कैसा करना है, क्योंकि आप समझ नहीं रहे थे। क्यों नहीं समझ रहे थे? क्योंकि गलत खिड़की के सामने खड़े थे। मृत खिड़की के सामने खड़े होने का अर्थ ही होता है अपनी समझदारी को पीछे रख देना। वहां से खड़े होकर के दुनिया को देखोगे तो नासमझी से देखोगे, समझ ही नहीं पाओगे चल क्या रहा है। जब नहीं समझ पाओगे चल क्या रहा है तो गलत कर्म ही तो करोगे। गलत कर्म कर रहे हो तो इसमें जिस पर कर्म करा उसका क्या दोष है? ये रही कील और ये रहा हथौड़ा, बहुत फर्क नहीं है। ऐसे मारोगे तो वो दीवार में कोई उपयोगी वस्तु बन जाएगी, और थोड़ा सा उलट दो, ऐसे कर दो, कील की नोक अपने माथे की ओर, हथौड़ा ऐसे, बहुत फर्क थोड़ा ही है, है बहुत फर्क। बस उतना ही सा फर्क है जितना मृत और अमृत में होता है। कील बहुत बुरी चीज है, कील बहुत बुरी चीज है, चाकू ना हो तो हम में से आधे लोग भूखे रह जाएं। उसी से सब्जी भी काटते हो, उसी से पता नहीं सब उसी से बनता है, और उससे अपना गला काट दो तो चाकू की गलती है। कौन यहां ऐसा बैठा है जो चाकू का इस्तेमाल नहीं करता? कौन यहां बैठा है जो कैंची का नहीं इस्तेमाल करता? और चाकू हो कि कैंची हो कि कोई भी चीज हो दुनिया की, बता दो, ऐसी एक चीज आप बता दीजिए, मैं आपको चुनौती दे रहा हूं जो जहर नहीं है। मुझे दुनिया की एक चीज बता दीजिए जो जहर नहीं है, अगर आपको उससे सही रिश्ता बनाना ना आता हो। एक चीज बता दीजिए। सब कुछ जहर है दुनिया में, एक चीज बताओ जो जहर नहीं है, बताओ। सही रिश्ता नहीं बनाना आता तो अमृत पी पी के मर जाओगे। कैसे मरे? इतना अमृत पी लिया कि पेट फट गया, मरी गए। सही रिश्ता नहीं बनाना आता तो इस ऑक्सीजन से मर जाओगे जो प्राण देती है ऑक्सीजन। कहोगे 20% ही क्यों हो ये हवा में, जब इससे प्राण आते हैं तो 100% चाहिए, और 100% वाले ऑक्सीजन चेंबर में घुस जाओगे और वहां थोड़ी बहुत भी गतिविधि करोगे तो होगा जोर का धमाका, बम। सही रिश्ता बनाना नहीं आता। जब तक 20% है ऑक्सीजन तब तक जिंदगी देती है, और 100% हो गई तो अब जिंदगी ले भी सकती है। यही कार्बन डाइऑक्साइड जब एक अनुपात में होती है हवा में तो हमें प्राण देती है। और आज जो पूरे क्लाइमेट चेंज की विभीषिका है वो इसलिए है क्योंकि उसका जो अनुपात है वो 280 ppm से बढ़कर के 450 ppm हो रहा है। अब वो जहर हो चुकी है। आपको रिश्ता बनाना नहीं आया। और जहर से भी सही रिश्ता बना लो तो वो क्या हो जाता है? अमृत हो जाता है। कितनी दवाइयां जो आप लेते हो वास्तव में वो जहर हैं बस। ये जो वैक्सीन के, इतनी वैक्सीनों के आपने टीके लगवाए हैं वो सब क्या हैं? वो जहर हैं। पर उनको एक निश्चित परिमाण में, अनुपात में आप लेते हो एक निश्चित अवधि पे, समय पर, तो वो आपकी जिंदगी बचा देते हैं। सांप आपको काट लेता है, आपका उपचार किस चीज से होता है? सांप के जहर से ही आपका उपचार किया जाता है। जहर जिंदगी बचाता है अगर होश के साथ जहर से रिश्ता बनाना आता हो। और बेहोशी है तो हम कह रहे हैं अमृत भी जहर हो जाएगा। ये दो खिड़कियां आपकी हस्ती में मौजूद हैं, हम सबकी हस्ती में मौजूद हैं। हमें रिश्ता बनाना आना चाहिए।
भारत ने इस बात को समझा, इसीलिए प्रकृति को, शक्ति को, देवी को दोनों नाम दिए। वो मृत्युदात्री भी हैं और मुक्तिदात्री भी हैं। उनसे चाहो तो मुक्ति ले लो, मुक्ति माने अमरता। उनसे चाहो तो अमरता ले लो और चाहो तो उनसे भयानक मौत ले लो, बुरी से बुरी मौत ले लो, वो दोनों दे देंगी। तो क्या वो करती हैं? सिक्का उछाल करके तय करती हैं क्या देना है? वो कैसे तय करती हैं क्या देना है? देवी माने जीवन ही। जीवन कैसे तय करता है कि वो आपको क्या देगा, बताइए। अरे वो तय ही नहीं करता, जीवन कुछ नहीं तय करता, तय आप करते हैं। दो खिड़कियाँ आपके घर में और उनमें से एक खिड़की को हमने बंद नहीं करा है, जाम कर दिया है, खोले नहीं खुल रही है, कितनी भी जान लगा लो खुली नहीं रही। सारा अध्यात्म इसीलिए होता है किसी तरीके से उस जाम पड़ी खिड़की को खोलो भाई, अपने ही घर की है, पर न जाने कितनी शताब्दियों से खोला नहीं, एकदम फंस गई है। जानते हो उस युवक ने कैसे खोली थी वो खिड़की? मुष्टि का प्रहार कर करके उसने कहा लहूलुहान हो जाए हाथ पूरा, उसने अपने रक्त की आहुति चढ़ाई थी, तब जाकर के वो खिड़की खुलती है। हर कोई इतना सौभाग्यशाली नहीं होता कि उसकी तकलीफ में अचानक कोई अज्ञात युवक किसी अनजान दिशा से प्रकट हो जाए और भीतर आकर के खिड़कियाँ खोल दे। वैसा कोई अज्ञात युवक अगर आपको मिल जाए तो सौभाग्य है आपका, पर वो सौभाग्य आवश्यक नहीं कि हो, और सबको हो ऐसा सौभाग्य ये भी आवश्यक नहीं। तो आपको तो अपने घर की खिड़की खुद ही खोलनी पड़ेगी, और उसको खोलने के लिए हमने कहा या देवी सर्वभूतेषु शक्ति रूपेण संस्थिता, अपने ही रक्त की आहुति चढ़ाइए, वो खिड़की खुलती है। और जब वो खिड़की खुलती है तो आप पाते हो कि वो सब गया जो मौत जैसा था, और अब जो मिला है उसमें मौत नहीं है। याद रखिए, अभी हम भारत की बात कर रहे थे, भारत ने कुछ बातें बड़े विशिष्ट रूप से जानी है।
न मरना क्या होता है इसकी बहुत बात नहीं करी गई कि अगर न मरा जाए तो क्या होता है। मरने की ज्यादा बात की गई। न मरने को भी कहा गया अमरता, वहां पर भी मरने को ही केंद्र में रखा गया। बोले तुम मरने से पीछा छुड़ा लो, यही है अमरता। मरने का नकार, मरने का निषेध ही है अमरता। तो माने अमरता किसमें है? तुम मरने से पीछा छुड़ा लो बस। मरने से पीछा छुड़ा लो माने ये जो खिड़की है ना, जिससे तुम बस जड़ पदार्थ की तरह दुनिया को देखते हो, जो जड़ है वही तो मृत है, जो जड़ है वही तो मृत है। हमने उदाहरण लिया था लोहे का और चुंबक का, इनको आप जिंदा बोलते हो क्या? ये मुर्दा है, चेतना नहीं दोनों में। तो तुम बस अपने भीतर की रासायनिकता से मुक्त हो जाओ, यही अमरता है। अमरता और कुछ नहीं होती। अपने भीतर जो केमिस्ट्री चलती रहती है उससे थोड़ा आगे बढ़ जाओ, यही अमरता है, और कुछ नहीं होती अमरता। अपने भीतर जो गहरी बेहोशी छाई रहती है, जैविक हार्मोनल, उससे आगे चले जाओ, बस यही अमरता है, और नहीं कुछ अमरता होती। मरने का नकार, अमर, यही बस चाहिए। तो जोर पूरा किस पर है? समझो कि मृत्यु कहां है, मृत्यु कहां है ये समझ गए तो अमर हो जाओगे। समझ लो कि मृत्यु कहां है, मृत्यु की खिड़की छोड़ दो, अमर हो गए, और नहीं कुछ करना है। मृत्यु की खिड़की छोड़ो, मृत्यु की खिड़की छोड़ोगे फिर अपने आप शक्ति रूपेण संस्थित, अपने आप वो शक्ति आएगी कि फिर खुलती है दूसरी खिड़की। पहले लेकिन छोड़नी पड़ती है मौत वाली खिड़की, भौतिक खिड़की, रासायनिक खिड़की, मैकेनिकल यांत्रिक खिड़की, जहां सब कुछ बस यूं ही हो रहा है, हुआ जा रहा है बिना हमारी अनुमति के, बिना हमारी समझदारी के, बिना हमारे जाने, बिना हमारे समझे, बस हुए जा रहा है, हुए जा रहा है, हुए जा रहा है। वो खिड़की तो छोड़ो। बात आ रही समझ? तो उसने मुझे ये सारी बात बताई और कहा कि इतना तुमसे ये बातें बोल रहा हूं, तुम्हें दिख नहीं रहा कहानी में मैंने एक बात छोड़ दी है। क्या बात छोड़ दी है समझा नहीं। मैंने कहा तुम्हें क्या लगता है मैं वहां जा करके बस जो बंद पड़ी खिड़की है उसको खोलता हूं? मैंने कहा कहा तो आपने यही। बोला मैंने ये कहा, पर मैंने ये कब कहा कि मैंने पूरा कहा, हो सकता है कुछ और भी करता हूं। मैंने कहा क्या करते हैं? बोलते मैं एक इशारा कर जाता हूं कि ये जो मृत खिड़की है इससे जरा संभल के।
क्योंकि वृत्ति तो हमारी यही होती है कि मृत्यु की ओर ही बढ़ते रहे। मृत का मतलब समझ रहे हो ना, जिसमें चेतना नहीं, जिसमें होश नहीं, वो मृत है। वृत्ति हमारी यही होती है कि बेहोशी में चलते रहे, बस चलते रहे चलते रहे, जिंदगी कट जाती है, मौत आ जाती है, लगता है ठीक है जिंदगी बीत गई, न जाना न समझा, बस होता रहा हमारे साथ। और दावा हमारा ये रहा कि हम कर रहे थे, करा कुछ नहीं, बस होता रहा हमारे साथ। और जो नासमझी का, बेहोशी का, बस भीड़ के पीछे चलने का, बस अपनी देह के पीछे चलने का, हम्म, संयोगों का अनुगमन करते रहते हैं, उनको बहुत बुरी जिंदगी मिलती है। उसी जिंदगी को कहते हैं जीते जी मौत। क्या? जीते जी मौत। और जो अमृत खिड़की के उपासक हैं, उन्हें अब मौत की फिक्र ही नहीं रह जाती। जिसे मौत की फिक्र नहीं रह गई वो अब अमर हो गया। अमरता माने ये नहीं होता कि अब वो जिंदा रहेगा देह से, उसकी देह दस हजार साल चलेगी। अमरता का मतलब होता है मृत्यु का ख्याल ही नहीं आता, जिसको मृत्यु का ख्याल आना बंद हो गया, जो जीवन में इतना गहरा डूब गया कि उसे कल की अब कोई परवाह नहीं रही, वो अमर है। अमरता और कुछ नहीं होती। अमरता माने ये नहीं कि कोई चरित्र है किसी कथा का, वो आज तक जिंदा है तो बोल दो वो अमर है। वो बच्चों वाली बात है ऐसे सोचना। इस क्षण में आप अगर डूबे हुए हो तो आप अमर हो। तो अमरता फिर ऐसी भी चीज नहीं है जो मिल गई है तो जेब में डाल ली हमेशा के लिए। याद रखना, घर में वो दो खिड़कियाँ हमेशा होंगी, तो गलत चुनाव भी हमेशा हो सकता है। तो माने सतत जागरूकता, कांस्टेंट अवेयरनेस, गलत फैसला कभी भी हो सकता है। अमृत के सामने खड़े खड़े भी आप मौत का चयन कर सकते हो, ये अंदेशा रहेगा। इसी का नाम जिंदगी है, इसी में जिंदगी का रोमांच है कि खेल जब तक चल रहा है हार हो सकती है। सोचो कोई खेल ऐसा चल रहा हो जिसमें अभी दो चार घंटे बाकी हैं और पहले ही फैसला हो गया कौन जीतेगा कौन हारेगा, ऐसे खेल में कोई रोमांच बचा? आपकी रुचि रह गई है? मजा तो तब है ना जब आखिरी मिनट तक भी फैसला नहीं हुआ है कि कौन जीता कौन हारा। ऐसे कुछ मैच देखे होंगे, टेनिस में देखा हो, किसी फुटबॉल में देखा हो, क्रिकेट में देखा हो, आखिरी मिनट तक भी फैसला नहीं हुआ है कौन जीता कौन हारा, वही याद रह जाते हैं ना।
तो जिंदगी भी ऐसी है, उसमें किसी भी मिनट कुछ भी हो सकता है। तो बहुत ज्यादा आत्मविश्वास की, अपने ऊपर भरोसे की कोई जरूरत नहीं है। लगातार जगे रहो, जागते रहो। खिड़कियां दोनों हमेशा रहेंगी, हमेशा रहेंगी। हम्म? वो कामिनी भी हो सकती है और वो मुक्तिदायिनी भी हो सकती है। प्रकृति को, स्त्री को दोष मत देना। आपकी जिंदगी में कुछ है जो आपके लिए अब बोझ बन चुका है, तो आप देखो कि आपने उससे रिश्ता किस तल पर, किस आधार पर बनाया है। व्यक्ति नहीं गलत होता, उस व्यक्ति के साथ आपने जो रिश्ता बना लिया है वो रिश्ता गलत होता है। जिस खिड़की से आपने उसको जिंदगी में प्रवेश दिया है वो खिड़की गलत होती है। सही खिड़की खोलना सीखो। समझ में आ रही है बात? हम्म? अरे आपकी तकलीफ में वो युवक भी कैसे आपकी सहायता कर देगा? वो खिड़की तो तब खोलेगा ना जब पहले आप उसके लिए द्वार खोलोगे। बात समझ में आ रही है? वो मुझे ये सब बताता जा रहा था और मुझे बात समझ में आती जा रही थी। बहुत मैंने कहा आप बीती जैसी लग रही थी। द्वार खटखटाते रहो, खटखटाते रहो, द्वार ही नहीं खुलते, मैं खिड़की कहां से खोलूं? ये खिड़की बाहर से नहीं खुलती, सिर्फ भीतर से खुल सकती है। भीतर मुझे प्रवेश ही नहीं दोगे तो मैं खिड़की कैसे खोलूंगा? जिन्हें समझ में आ रही होगी बात तो समझ गए होंगे, जिन्हें नहीं समझना उन्हें उनकी खिड़की मुबारक। मुझे मालूम है वो किस खिड़की पे खड़े हुए हैं, उन्हें नहीं समझ में आएगा कुछ भी। समझ में आ रही है? तो वो जिसकी हमने कहानी सुनी वो भटक रहा है खिड़कियां खोलने के लिए अपने औजार लेकर के, और है उसके पास अपनी किताबों का पूरा एक झोला, थैला, जहां जाता है वो छोटी सी किताब देता जाता है। लेकिन उसकी एक मजबूरी है, वो दरवाजे तोड़कर भीतर नहीं घुस सकता। हाँ, भीतर आ जाए तो खिड़की तोड़ देगा, पर भीतर वो तभी आएगा जब आप अपने प्रेम से, अपने स्वीकार से, अपने हाथ से द्वार खोलोगे। द्वार आपको खोलना है, खिड़की वो खोल देगा।
बार बार बात आप ही के ऊपर आ जाती है। मैं क्या करूं, जिंदगी चीज ही ऐसी है, सब कुछ आपके ऊपर ही है। कुछ आ रही है बात समझ में?
मेरा नाम पुनीत जिंदल है। अ, मैं इस संस्था से आचार्य जी के साथ लगभग दो साल से जुड़ा हुआ हूँ। संस्था से जुड़ने से पहले मैं अ, एक इंडस्ट्री चलाता था, मेरी प्रिंटिंग कंपनी थी। तो इंडस्ट्री चलाने के साथ साथ मैं अपने काम को अच्छे तरीके से करने के लिए, काम में बहुत स्ट्रेस रहता था, तो उसके लिए अलग-अलग तरह की संस्थाओं से भी जुड़ा हुआ था, जिसमें बहुत तरह की क्रियाएं, बहुत तरह के योग, बहुत तरह के मंत्र उच्चारण और ये सब चीज़ें वहाँ पे सीखने को मिलती थी कि भाई अगर आपको अपने काम में परेशानी होती है तो अगर ये सब चीज़ें आप करते रहोगे तो आप अपने परेशानी से दूर हो जाओगे और अपना काम सही तरीके से करते रहोगे। तो ये सिलसिला काफ़ी समय तक चलता रहा, लगभग आठ से दस साल। पर जब मैं पहली बार आचार्य जी से संग यूट्यूब पे मुझे किसी ने बताया तो मैंने उनका वीडियो देखा, तो फिर मैं उनकी बात मुझे कुछ समझ में आई। उनकी मैंने फिर गीता का जो गीता महोत्सव है उनसे मैं जुड़ा, तो वहाँ से मुझे ये समझ में आना शुरू हुआ कि जब तक हम अपना कर्ता नहीं बदलेंगे तो तब तक जो भी हम कर्म करते रहें बदले उस उससे कोई होने नहीं वाला। तो आचार्य जी से हमें ये जो गीता का सही मतलब है वो समझने को मिला है। तो उसके बाद जब आचार्य जी को सुना, मैंने गीता को समझा, तो यही समझ में आया कि ज़िंदगी में आप दो चीज़ें इकट्ठी नहीं कर सकते। अपनी पुरानी ज़िंदगी गलत काम करते रहो और साथ में आप सोचो कि हम गीता भी चलाते रहें। तो गीता से सही ज़िंदगी जीने का एक रास्ता मिला मुझे। तो मैं सबको ये कहूँगा कि अगर आ, सही अध्यात्म जीवन की हम बात करें तो गीता से जो मेरे को सीख मिली है वो यही है कि सही जीवन को चुनना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर सही जीवन नहीं चुनेंगे तब तक आप कुछ भी करते रहोगे, तब तक उसके अलावा आपको कुछ होने नहीं वाला, आपकी लाइफ में कुछ बदलाव नहीं आएगा।